ईरान और pakistan दोनों आमने सामने हैं। सबसे बड़ी बात कि जो दो देश आपस में कभी एक दूसरे के दोस्त हुआ करते थे, वही एक दूसरे पर हमला करने पर उतारू हो गए हैं। दोनों देशों में तनाव का माहौल है। हर कोई ये जानना चाह रहा है कि आखिरकार ऐसा क्या हुआ कि ईरान और pakistan एक दूसरे पर हमला करने पर आ गए, क्योंकि दोनों देशों के दुश्मन एक हैं, लेकिन उसके बाद भी ऐसी क्या वजह आ गई कि पहले ईरान ने pakistan पर हमला किया, उसके ठीक एक दिन बाद pakistan ने ईरान पर हमला बोल दिया। समझने की कोशिश करते हैं, मेरे साथ मौजूद हैं मेरे वरिष्ठ सहयोगी सुमित। आ, सबसे पहले आप हमें ये बताइए कि iran pakistan का जो समय माहौल चल रहा है, तनाव की वजह क्या है?
तनाव की वजह नंदिनी ये है, आप देखिए कि दोनों देश पड़ोसी देश हैं।
जी जी
pakistan अक्सर भारत के साथ तनाव की वजह से चर्चा में रहता था, लेकिन उसकी सीमा ईरान से भी लगती है और ये बात आमतौर पर चर्चा में नहीं आती थी।
जी
लेकिन एक उसकी सीमा का एक बहुत बड़ा हिस्सा बलूचिस्तान प्रांत का ईरान के साथ लगा हुआ है और उसी इलाके में ये तनाव हुआ है। तनाव क्यों हुआ है? क्योंकि वो जो इलाका है बलूचिस्तान का, वो जो बलोच आबादी है, वो एक हिस्सा उसका pakistan में रहता है उस बलोच आबादी का, और दूसरा हिस्सा उसका ईरान में रहता है। जो ईरान में सिस्तान बलूचिस्तान उसके प्रांत का नाम है और pakistan में बलूचिस्तान उसके प्रांत का नाम है। तो समस्या ये है कि बलूच ईरान वाले जो सिस्तान प्रांत है, वहाँ कुछ लोग ईरान के खिलाफ, जो बलोच लोग हैं वो ईरान के खिलाफ मुहिम चलाते हैं और उनको मदद मिलती है बॉर्डर पार करके pakistan के बलूचिस्तान वाले इलाके से। pakistan का कहना है कि बलूचिस्तान में जो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी है, बीएलए और बाकी अलगाववादी संगठन है, वो जो pakistan आर्मी के खिलाफ हमले कर रहे हैं, उनको मदद मिलती है बॉर्डर पार करके जो बलोच लोग ईरान के सिस्तान प्रांत में रहते हैं। तो ये समस्या ऐसी है और, और ये जो पूरा बॉर्डर है और पूरा जो इलाका है, ये एक तरीके से स्मगलिंग का और नशीली जो दवाओं का कारोबार है उसका एक बहुत बड़ा गढ़ भी ये बना हुआ है। तो यहाँ हालात जब कई बार बिगड़े, इससे पहले ऐसा नहीं है कि हम ईरान ने पहली बार हमला किया हो, ईरान इससे पहले भी बॉर्डर पार करके जो उसके जो आतंकवादी, जो उन्हें उसे लगता था आतंकवादी हैं, उनको जाकर वहाँ निशाना बनाता था।
जी।
लेकिन इस बार ईरान ने एक बड़ी स्ट्राइक की है, ड्रोन्स का इस्तेमाल किया है, मिसाइल्स का इस्तेमाल किया बताया जा रहा है, और उसमें पाँच छः लोगों की मरने की भी खबर है। तो ये ईरान की तरफ से जब ये हमला हुआ तो एक ऐसे वक्त में नंदिनी, जब pakistan में चुनाव होने वाला है, आठ फरवरी को pakistan में चुनाव है, आर्मी भले ही चुनाव नहीं लड़ती है वहाँ की, लेकिन एक बड़ी स्टेक होल्डर आर्मी रहती है, इमरान खान की पार्टी से उसकी दुश्मनी है। तो ऐसे में जब pakistan की साख दाव पे लगी हुई थी, तब pakistan की आर्मी की साख दाव पे लगी हुई थी, मैं ये कहूँगा, तब pakistan आर्मी ने उसका बदला लेते हुए उसने भी ड्रोन्स और छोटी मिसाइल्स और रॉकेट लॉन्चर्स के जरिए ईरान के सिस्तान प्रांत में हमला करके वहाँ नौ लोगों की मौत की खबर है। तो ये एक बेसिकली तनाव का तात्कालिक कारण है। इसके अलावा अगर हम देखें तो दोनों ही मुल्क एक जैसे हैं, दोनों मुल्क एक जैसे हैं, दोनों ही आ, आ,
जी।
कई सारे प्रॉक्सीज हैं pakistan के, जैसे जैश ए मोहम्मद, लश्कर ए तैयबा, ऐसे आतंकवादी संगठनों को pakistan प्रश्रय देता है। वही ईरान की बात करें तो ईरान भी कई सारे प्रॉक्सीज ईरान रखे हुए, हिजबुल्लाह उसका प्रॉक्सी है या हूती विद्रोही उसके प्रॉक्सीज हैं। तो इन चीज़ों में pakistan और ईरान में समानता भी है, लेकिन कई चीज़ों में दूरी भी है। एक समानता यह भी है कि चीन जैसा देश दोनों को ही दोनों का ही समर्थक है। चीन ईरान को भी समर्थन देता है, pakistan को भी समर्थन देता है। ये कुछ समानताएं हैं, लेकिन जो विवाद है वो उस बलूच वाले इलाके को लेकर है जहां पर ईरान की तरफ से हमला किया गया। एक बात और मैं यहाँ जोड़ना चाहूँगा कि कुछ महीने पहले ही ईरान में एक पुलिस स्टेशन में इन उग्रवादियों ने हमला किया था और कई सारे ईरान के पुलिस के ऑफिसर्स मारे गए थे, जिसके बाद ये लग रहा था कि हाँ ईरान अब हमला करेगा, लेकिन ऐसा हमला करेगा, बड़ा हमला करेगा और उसका जवाबी हमला दिया जाएगा, ये थोड़ी सी अजीब बात हो गई, खासतौर से ऐसे वक्त में जबकि उस पूरे इलाके में, मिडिल ईस्ट के इलाके में ऑलरेडी जंग एक चल रही है हमास और इसराइल के बीच में।